नमस्कार दोस्तों, वैसे तो आपने बहुत सारे रिकॉर्ड सुने होंगे, लेकिन क्या आपने कभी नाक से तेज टाइपिंग के वर्ल रिकॉर्ड के बारे में सुना है, और क्या आपने ऐसी जगह के बारे में सुना जहां आप रो नहीं सकते, तो दोस्तों आएए जानते ह ऐसे ही कुछ अमेजिंग फैक्स के बारे में पूरी जानकारी के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखे तो आए शुरू करते हैं वैसे तो गिनीज बॉल्ड बुक में बहुत सारे रिकॉर्ड लिखे हुए है उन्ही रिकॉर्ड में से एक ये भी है दुनिया की सबसे उची पगड़ी पहनने का रिकॉर्ड पंजाब के अवतार सिंग मोनी के नाम पर है इस पगड़ी का वजन 45 किलोग्राम और इसकी लंबाई 645 मीटर है इस पगड़ी को पहनने में 5-6 घंटे तक का समय लग जाता है दुनिया में सबसे छोटी हाइट होने का रिकॉर्ड जोती अमगे के दिया गया है इनकी हाइट केवल 2 फीट 6 इन्च यानी 62.8 सेंटिमीटर है ये महिला नागपुर की रहने वाली है दुनिया में सबसे लंबी मूच 58 वर्षियर राम सिंग चौहान के पास है इनका नाम गिनीज वर्ल्ड वुक में दर्ज है राम सिंग चौहान जैपुर के रहने वाले हैं और इनकी मूचों की लंबाई 14 फीट है ये 32 साल से अपनी मूचों को बढ़ाए ही जा रहे थे क्या आपने कभी नाग से टाइपिंग करने के बारे में सोचा है 90 प्रतिशत लोगों ने नहीं सोचा होगा लेकिन हाइदरबाद के खुरशीद हुसैन ने नाग से सबसे तेज टाइप करने का रिकॉर्ड बनाया है इन्होंने 47 सेकंड में 103 करेक्टर को अपनी नाग से टाइप किया था दुनिया में एक आदमी ऐसा भी है जिसने अपने शरीर पर सबसे ज़्यादा टैटू बनवा रखे है इस शक्स ने दुनिया में सबसे ज़्यादा टैटू बनवाने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना रखा है इसलिए इसका नाम गिनीज वर्ल्ड बुक में दर्ज है इस व्यक्ति का नाम Lucky Diamond Rich है, जो की New Zealand के रहने वाले है ऐसी कौन सी जगह है जहां इंसान रो नहीं सकते, इसका जबाब है अंतरिक्ष जी हाँ हम अंतरिक्ष में रो नहीं सकते, क्योंकि gravity ना होने के कारण हमारे आसू गिरेंगे ही नहीं इसलिए यदि आप रोते हैं तो आपके आसू नीचे नहीं गिरते, आपकी आँखों में ही चिपक जाते हैं, जिस कारण देखने में परेशानी होती है Fact No.7 Music सुनना तो सबको पसंद ही होगा, लेकिन क्या आपने Music सुनते समय कभी गौर किया है जब आप खुश हो और कोई Music सुनते हो, तब उसकी धुल पर ध्यान देते हो, और जब आप दुखी हो, तब आप Music के शब्द को समझने की कोशित करते हैं Fact No.8 आपको जानकर हैरानी होगी की डाक चॉकलेट खाने से आखों की शक्ती बढ़ती है, साथ ही दिमाग के काम करने की क्षमता भी बढ़ जाती है Fact No.9 आपको जापान की डेलवे के बारे में कहा जाता है कि वहाँ ट्रेनों के आने जाने के कारण लोग घड़ी की सूया मिला देते हैं हलाकि कई बार जापान में भी तकनीकी या अन्य कारणों से ट्रेने लेट हो जाती है लेकिन भारत की तरह वहाँ देरी का आंकड़ा घंटों में नहीं बलकि कुछ सेकेंड या मिन्टों में है जापान की बुलेट ट्रेन शिंका सेन का रिकॉर्ड है कि यह कभी भी 36 सेकेंड से ज्यादा लेट नहीं हुई है तो दोस्तों ये थे कुछ अमेजिंग फैक्ट्स आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले